अब जो हमारा क्वेश्चन है वो है Exercise 10.2 का क्वेश्चन नंबर 13। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, find equation of line passing through two comma two and cutting off intercept on the axis whose sum is 9। ये भी देखिए हमारे इंटरसेप्ट जो कट करते हैं उसी फॉर्म से होगा जैसे हमारा इसके पीछे वाला क्वेश्चन हुआ। तो यानी कि अगर हमारी ये एक्सेस है एक्स और वाई, तो कोई लाइन है जो इस पे इंटरसेप्ट करती है ये ए और ये वाई एक्सिस पे इंटरसेप्ट करती है बी। तो इस लाइन का जो इक्वेशन हमने पढ़ा हुआ है वो है x by A plus y by B is equal to 1। तो अब हम देखिए इसी फॉर्मूले का यूज़ करेंगे क्योंकि यहाँ पे भी इंटरसेप्ट की बात किया गया है, तो हम इस फॉर्मूले का यूज़ करके इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। और देखिए यहाँ पे बोला हुआ है कि ये जो इंटरसेप्ट कर रहे हैं इनका सम 9 है, यानी इस क्वेश्चन में हमें गिवन है कि इस इंटरसेप्ट और इस इंटरसेप्ट यानी कि ए और बी इनका सम 9 है। तो ये चीज़ें हमें गिवन है और ये लाइन एक पॉइंट टू कॉमा टू से पास कर रही है। इन तीन चीज़ों के हेल्प से हम इस लाइन का इक्वेशन फाइंड करेंगे। तो देखिए सबसे पहले तो हमें ये इक्वेशन लिखना पड़ेगा। अब इस इक्वेशन को लिखेंगे कैसे, तो we know that the equation of line cutting intercepts A and B on coordinate axis, coordinate axis respectively. तो इसका इक्वेशन होता है x by A plus y by B is equal to 1। अब क्योंकि ये कोऑर्डिनेट एक्सिस को ए और बी पे कट कर रहा है तो यहाँ पे हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें ये गिवन है क्या कि cutting off intercept on the axis whose sum is 9। तो ये दिया हुआ है क्या कि intercept on axis, uh, whose sum is 9, तो sum of intercepts on axis is equal to 9। और ये है क्या, तो ये है ए और बी, यानी इनका सम हमें 9 गिवन है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं b is equal to 9 minus A. यहाँ से हमें बी की वैल्यू मिल गई। अब इस बी की वैल्यू को यहाँ पे इक्वेशन 1 में पुट कर देंगे। तो देखिए putting b is equal to nine minus a in equation one. Equation one में इस वैल्यू को पुट करेंगे तो ये हो जाएगा x by ए, ए की वैल्यू ऐसे ही रहेगी, y upon b है तो b की जगह पे ये नाइन माइनस ए पुट कर देंगे, तो plus y by nine minus a is equal to one. अब हमें इसको क्या करना है, तो हम इसको सॉल्व करेंगे और फिर इसके बाद देखिए इसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे या फिर हम चाहें तो इसी को इक्वेशन सेकंड मान करके अब हम करेंगे क्या, क्योंकि ये जनरली हमें एक लाइन की इक्वेशन मिल गई। अब अगर हम देखें तो क्योंकि बोला हुआ है जो इक्वेशन ऑफ लाइन है ये पास कर रही है पॉइंट टू कॉमा टू से, तो हम इस पॉइंट टू कॉमा टू को इस पर सेटिस्फाई करा देंगे। तो ऐसे भी कर सकते हैं या फिर हम इसको सॉल्व भी कर सकते हैं। तो हम डायरेक्टली वैल्यू पुट कर देते हैं। तो since line passing through two comma two, therefore two by a plus two by nine minus a is equal to one, ऐसा लिख सकते हैं। यहाँ से अब हम करेंगे क्या, तो देखिए यहाँ से हम लोग अब इसको सॉल्व करेंगे। इसको सॉल्व करेंगे कैसे, तो सबसे पहले तो हम इसका एलसीएम लेंगे, तो यहाँ पे ये हो जाएगा ए और नाइन माइनस ए, इन दोनों का मल्टीप्लाई, और जब हम इससे इसको डिवाइड करेंगे तो नाइन माइनस ए बचेगा, तो इसका टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आएगा two into nine minus a plus nine minus a से इसको डिवाइड करेंगे तो ये वाला टर्म कट जाएगा, ए से इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा two a is equal to one. जैसा हम एडिशन करते हैं फ्रैक्शन का उसी तरीके से ये बिल्कुल होगा। अब अगर हम देखें तो ये टर्म जो है पूरा इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा और ऊपर को सॉल्व करेंगे तो टू नाइन जा eighteen minus two into a two a plus ये two a is equal to ये इधर आएगा तो ये हो जाएगा a into nine minus a, ये minus two a plus two a cut जाएगा, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं eighteen is equal to nine a plus sorry minus a square. अब इसको अगर हम देखें तो देखिए ये क्या हो जाएगा, इसको इधर भेज देंगे तो a square minus nine a plus eighteen is equal to zero ऐसा लिख सकते हैं। तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल गया। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए हमें चाहिए कि यहाँ पे वन है, वन और एटीन, ऐसा वन और एटीन का जब मल्टीप्लाई करते हैं तो ये एटीन आता है। और अब हमें एटीन का ऐसा फैक्टर फाइंड करना है जिसको मल्टीप्लाई करने पे एटीन मिल जाए और सम करने पे यहाँ से नाइन मिल जाए। तो हम जानते हैं कि अगर हम सिक्स और थ्री को ऐड करते हैं तो हमें नाइन मिल जाता है और इसको जब मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें एटीन मिल जाता है। तो ये इस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है। और क्योंकि यहाँ पे माइनस नाइन है तो हम यहाँ पे माइनस सिक्स और माइनस थ्री लेंगे, इन दोनों को भी मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम एटीन आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये six minus six minus three minus nine आ जाएगा। तो हम यहाँ पे नाइन की जगह पे माइनस सिक्स माइनस थ्री ले लेंगे तो ये हो जाएगा a square minus six a minus three a plus eighteen is equal to zero. अब देखिए इसको आगे कैसे सॉल्व करेंगे, तो जब हम इसको अगर आगे सॉल्व करेंगे तो यहाँ से फर्स्ट वाले में से इसको पहले ऐसा लिख लेते हैं, Minus three a plus eighteen is equal to zero. इन दोनों में से ए कॉमन है तो ए को कॉमन लेंगे तो यहाँ से ए माइनस यहाँ से ए कॉमन चला गया तो सिक्स। इन दोनों में से थ्री कॉमन है तो माइनस थ्री कॉमन लेंगे तो यहाँ से ए और यहाँ से देखिए माइनस कॉमन जाएगा तो यहाँ माइनस आ जाएगा और यहाँ पे six is equal to zero. इन दोनों ही टर्म्स में से ए माइनस सिक्स कॉमन है तो इन दोनों को कॉमन निकाल लेंगे तो यहाँ से बचेगा ए और यहाँ से बचेगा minus three is equal to zero. अब यहाँ से हम देखें तो ए की वैल्यू हमें सिक्स और थ्री ये दो वैल्यूज़ मिले, तो यहाँ पे दो केस बनेंगे, एक बार ए की वैल्यू सिक्स होगी और एक बार ए की वैल्यू थ्री होगी। तो हम बनाएंगे case first when a is equal to six. तो जब a is equal to six होगा तो यहाँ से बी की वैल्यू क्या होगा, तो this implies that b is equal to nine minus a, तो ये हो जाएगा nine minus six is equal to three, तो यानी ए की वैल्यू सिक्स और बी की वैल्यू थ्री। तो देयरफॉर इक्वेशन ऑफ लाइन, तो इक्वेशन ऑफ लाइन क्या होगा, x by a plus y by b. तो एक्स बाई ए, ए की वैल्यू यहाँ से six plus y by b, y by b यानी बी की वैल्यू थ्री, तो y by b is equal to one. एक तो ये हो गया। अब अगर हम केस सेकेंड बनाएं तो देखिए केस सेकेंड, केस सेकेंड क्या होगा, when a is equal to three, तो जब हम यहाँ पे when a is equal to three, तो ए की वैल्यू जब थ्री होगी तो यहाँ से b is equal to nine minus a, तो ये हो जाएगा नाइन माइनस थ्री यानी b is equal to six, ये ऐसा आ गया। अब b की वैल्यू सिक्स, ए की वैल्यू थ्री, तो देयरफॉर इक्वेशन ऑफ लाइन, तो इक्वेशन ऑफ लाइन क्या होगा, तो इक्वेशन ऑफ लाइन होगा x by ए, ए की value three plus y by b, b की value six is equal to one. Sorry यहाँ पे बी की वैल्यू जो हमने पुट नहीं किया, ये थ्री होगा, ठीक है। तो अगर हम देखें तो ये दो हमारी इक्वेशन ऑफ लाइन मिली, इन दोनों में से देखिए कुछ भी पॉसिबल है, क्योंकि यहाँ पे बोला हुआ है सिर्फ जो हमारे एक्स और वाई एक्सिस पे जो इंटरसेप्ट्स हैं इनका सम नाइन होना चाहिए। तो अगर हम देखें तो यहाँ पे भी इंटरसेप्ट्स का सम नाइन है, यहाँ पे भी इंटरसेप्ट्स का सम नाइन है, इसीलिए ऐसा हो रहा है कि दो हमें इक्वेशन मिल रहे हैं। तो इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन भी जो है वो सॉल्व हो चुका है। I hope आपको ये समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।